नमस्कार किसान भाइयों, जब हम सरसों की बुआई करते हैं तो बुआई करने के कितने टाइम पर हम सिंचाई करें या कौन सा टाइम परफेक्ट रहता है कि सरसों की सिंचाई का। तो चलिए दोस्तों, मैं अपने क्षेत्र के हिसाब से आपको बता रहा हूँ और इस टाइम पर आपको सिंचाई करनी चाहिए। एक चीज़ यहाँ पर दोस्तों जो आपको थोड़ी और इन्फॉर्मेशन मिलेगी, क्योंकि जो आप में सहफसली के रूप में सरसों की बुआई की गई है तो साथ में गन्ने की भी खेती की जा रही है। तो मैं सरसों की सिंचाई के साथ साथ थोड़ा गन्ने पर भी फोकस करने वाला हूँ। तो इसलिए अगर आप भी सहफसली खेती करते हैं और साथ में सरसों की बुआई करते हैं तो आपको और भी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। बाकी सरसों की खेती करने वाले और गन्ने की खेती करने वाले उन किसान भाइयों के लिए भी ये वीडियो फ़ायदेमंद है। इसलिए आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी अच्छी अच्छी जानकारी देखने के लिए। तो ये किसान दोस्तों अभी सिंचाई किया गया है, सुबह चल रहा था पानी इसमें, हालाँकि हम किसी कारण से लेट हो गए तो अभी इसमें सिंचाई ख़त्म हो चुकी है। अभी देख रहे होंगे कहीं कहीं पर हल्का पानी भरा हुआ, हालाँकि ये रात से ट्यूबवेल चल रहा था तो अब इसमें सिंचाई कर दी गई, हल्की सिंचाई की गई है। इसके साइड में आप दूसरी तरफ देख सकते हैं तो ये भी खेत है और इसमें भी सिंचाई की गई। ये कल सिंचाई किया गया है और ये आज सिंचाई किया गया। तो पहली जो जानकारी दोस्तों यही है कि आपको जो सिंचाई करनी है सरसों में ख़ास तौर से हल्की सिंचाई करनी चाहिए, पानी भरा नहीं रहना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो काफ़ी पौधे सूखने का डर रहता है, क्योंकि जो सरसों का पौधा आप देखते होंगे कि काफ़ी मुलायम होता है और जब पानी की ज़्यादा मात्रा होती है तो ज़्यादा वो अवशोषित करता है। जितना ज़्यादा अवशोषित पौधा करेगा तो पानी जब हद से ज़्यादा हो जाएगा, जड़ें भी कमज़ोर हो जाएंगी और जड़ के माध्यम से पानी वो अंदर लेता है और जड़ कमज़ोर हो जाएगी तो जड़ मर जाएगी, धीरे धीरे पौधा वो सूख करके ख़राब हो जाता। तो ऐसी गलती अक्सर कम किसान भाई करते हैं, लेकिन यदि कोई करता हो तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और पहली बात, ऐसे खेत में सरसों का चुनाव करना चाहिए जिसको आप लेबल कर लें, जिससे एक समान पानी लगाएं और जितना अतिरिक्त पानी आवश्यकता से ज़्यादा है उसको आप खेत से आसानी से बाहर कर सकें। अब यदि हम बात करें कि सरसों की सिंचाई हमें किस टाइम पर करनी चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों विषय होता है, क्योंकि ऐसे टाइम पर यदि हम गलत टाइम पर सिंचाई करते हैं तो काफ़ी फ़ायदे की जगह पर नुकसान उठाना पड़ता है। क्योंकि पौधे यदि उनकी हाइट छोटी होती है, छोटे पौधे होते हैं, तो सबसे बड़ी समस्या होती है कि काफ़ी पौधे मरने के चांस अधिक हो जाते हैं। यहाँ से देखो अतिरिक्त पानी जो है वो निकाला जा चुका है, जिससे पानी आपको खेत में दिखाई नहीं पड़ेगा। तो ये चीज़ है। तो दूसरा जो है कि यदि आप सही टाइम पर पानी लगाएंगे तो पौधे जो है बेहतरीन ढंग से ग्रोथ करेंगे और पानी की आवश्यकता पौधे की पूर्ति हो पाएगी। तो इस खेत की यदि हम बात करें तो देख सकते हैं कि इसमें जो है इस टाइम पर आप देख सकते हैं कि इसमें जो है फूल बनने की अवस्था चालू हो गई है। ये किसी भी पौधे में उठा करके देख लो तो ये फूल बनने की प्रोसेस चालू होने वाली है। तो इस तरह से जब फूल बनने की प्रोसेस चालू हो जाए, यानी फूल बनने की अवस्था में आ जाए पौधा, तो इस टाइम पर आपको पहली सिंचाई कर देनी है। हालांकि ये गन्ने का खेत है तो गन्ने को भी ध्यान रख कर किया गया और सरसों की सिंचाई को ध्यान रख कर किया गया, लेकिन काफ़ी अच्छा इसमें मैनेज हुआ है कि सरसों भी उसी टाइम पर सिंचाई योग्य हुई है जिस टाइम पर गन्ने में पानी लगाना चाहिए। क्योंकि गन्ने की बात की जाए तो आप देख सकते हैं गन्ने में आसानी से सब पूरा का पूरा खेत जमाव हो चुका है और काफ़ी बेहतरीन ढंग से गन्ना जम चुका है। तो किसी चीज़ की दिक्कत नहीं है कि यार हम सिंचाई पहले कर देंगे तो जमाव रुक जाएगा गन्ने का। तो काफ़ी अच्छा जर्मिनेशन हो चुका है, आपको दिखाई पड़ रहा होगा। तो ऐसे टाइम पर आपको सिंचाई कर देनी चाहिए। और दूसरी चीज़, जब गन्ने की हम बात कर रहे थे तो गन्ने में भी देख सकते हैं जब इस तरह से गन्ने का जमाव हो जाए तो हमें सिंचाई करनी चाहिए। अगर गन्ने का जमाव कम होता है और साठ सत्तर परसेंट होता है उस टाइम पर यदि ख़ासतौर से अक्टूबर की बुआई वाले गन्ने में सिंचाई करेंगे तो सबसे बड़ी समस्या आएगी ये अब उसका जमाव नहीं होगा, जमाव रुक जाएगा और काफ़ी लेट बाद में जमाव होगा। तो दोनों चीज़ों की यदि सिंचाई करना है तो इस बात का ध्यान रखना है कि सरसों में जब फूल बनने की अवस्था है उस टाइम पर ध्यान रख के सिंचाई करना है और गन्ने का जब अच्छे से जमाव हो जाए उस टाइम पर सिंचाई करना है। अब यदि हम सिंचाई करें तो सिंचाई करने में एक चीज़ दोस्तों आती है कि बहुत से किसान भाइयों के मन में रहता है कि जो यूरिया है उसकी हम पहले बुआई करें सिंचाई के या सिंचाई के बाद करें। तो यहाँ पर बहुत समझदारी से आपको काम लेना है, क्योंकि आप देखते हैं जो मार्केट में यूरिया आती है दो तरह की आती है, एक छोटे दाने की और एक बड़े दाने की, और दोनों का पर्पज़ अलग रहता है, दोनों का देने का तरीका जो है अलग रहता है, उसी हिसाब से वो तैयार की गई हैं। तो इस खेत में यूरिया की बुआई कर दी गई है, उसके बाद सिंचाई की गई है। तो जो यूरिया यूज की गई है वो बड़े दाने की, क्योंकि यदि बड़े दाने की आप यूरिया को बाद में बुआई करते हैं तो उसको देखेंगे कि काफ़ी समय के बाद वो गलती है, काफ़ी दाना ऊपर पड़ा रहता है, जिससे वाष्प में बदल करके और वो आपके पौधे को इतना अच्छा नहीं मिल पाता है। वहीं पर यदि महीन दाने की यूरिया होती है तो उसको आपको सिंचाई के बाद डालनी चाहिए, क्योंकि अगर उसको आप पहले डालते हैं तो लिंचिंग के माध्यम से वो पौधे को ना मिल करके ज़मीन में नीचे चली जाएगी और नीचे चले जाने पर जो नुकसान होगा वो यही होगा कि पौधे को आसानी से पूरा उर्वरक नहीं मिल पाएगा। तो आप पहले भी डाल सकते हैं, बाद में डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है, बशर्ते जो यूरिया ले रहे हैं बस उसको ध्यान में रखना है कि जो मोटे दाने वाली यूरिया है उसको आपको सिंचाई के पहले डाल करके और सिंचाई करनी है, जो महीन दाने वाली यूरिया है।
उसकी आप बाद में बुआई करें सिंचाई करने के बाद, जिससे वो परफेक्ट रूप से पूरा फ़ायदा आपकी फ़सल को दे सके। तो सरसों में हालाँकि सल्फ़र की आवश्यकता होती है, तो अगर आप बीस बीस जीरो तेरह की बुआई किया है बुआई के टाइम पर, तो आपको सल्फ़र अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है, और अगर नहीं किया है तो सल्फ़र डालने की ज़रूरत है। आप देख सकते हैं कि ये सल्फ़र पड़ी हुई आपको छोटा-छोटा दिखाई पड़ रहा होगा, सफ़ेद सफ़ेद सा दिखाई पड़ रहा होगा। तो इसमें नब्बे परसेंट वाली सल्फ़र डाली गई है। तो इसकी मात्रा एक एकड़ में चार पाँच किलो की ज़रूरत पड़ती है। तो कुल मिलाकर के जो सिंचाई का टाइम है, बाद में हमें यूरिया की मात्रा कैसी डालनी चाहिए, क्या-क्या करना चाहिए, आसानी से सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो क्लियर करने के लिए कमेंट कीजिए। अधिक कमेंट आने पर मैं उस पर भी एक डिटेल से जानकारी आपको ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।